इस वीडियो में हम बताएंगे कितना महत्वपूर्ण होता है दीपदान। वीडियो को पूरा देखिएगा। दीपदान क्या होता है, कैसे करते हैं और क्या हैं इसके ग्यारह फायदे। दीपदान के बारे में सभी ने सुना होगा, परंतु कम लोग ही जानते होंगे कि दीपदान क्या है, कैसे करें दीपदान और क्या है दीपदान करने के फायदे। आओ इस संबंध में जानने हैं कुछ खास जानकारी। सबसे पहले तो ये जानिए दीपदान क्या है। दीपक का दान करना या दीप को जलाकर उसे उचित स्थान पर रखना दीपदान कहलाता है। किसी दीपक को जलाकर देव स्थान पर रखकर आना या उन्हें नदी में प्रवाहित करना दीपदान कहलाता है। यह प्रभु के समक्ष निवेदन प्रकट करने का एक तरीका होता है। एक देव मंदिर में करते हैं दीपदान। दो विद्वान ब्राह्मण के घर में करते हैं दीपदान। तीन नदी के किनारे या नदी में करते हैं दीपदान। चार दुर्गम स्थान अथवा भूमि धान के ऊपर पर करते हैं दीपदान। अब ये जानिए कैसे करते हैं दीपदान। एक किसी मिट्टी के दिए में तेल डालकर उससे मंदिर में ले जाकर जलाकर उसे वहां पर रख जाएं। दीपों की संख्या और बत्तियां खास समयानुसार और मनोकामना अनुसार तय होती है। दो आटे के छोटे से दीपक बनाकर उसमें थोड़ा सा तेल डालकर पतली सी रुई की बत्ती जलाकर उसे पीपल या बड़ के पत्ते पर रखकर नदी में प्रवाहित किया जाता है। तीन देव मंदिर में दीपक को सीधा भूमि पर नहीं रखते हैं, उसे सप्तान या चावल के ऊपर ही रखते हैं। भूमि पर रखने से भूमि को आघात लगता है। अब ये जानिए कब करते हैं दीपदान। एक सभी स्नान पर्व और व्रत के समय दीपदान करते हैं। दो नरक चतुर्दशी और यम द्वितीया के दिन दीपदान करते हैं। तीन दीपावली, अमावस्या या पूर्णिमा के दिन करते हैं दीपदान। चार दुर्गम स्थान अथवा भूमि पर दीपदान करने से व्यक्ति नरक जाने से बच जाता है। पाँच पद्मपुराण के उत्तरखंड में स्वयं महादेव कार्तिकेय को दीपावली कार्तिक कृष्ण पक्ष के पाँच दिन में दीपदान का विशेष महत्व बताते हैं। कृष्णपक्षे विशेषण पुत्र पंचदिनानि च पुण्यानि तेषु यो दते दीप, अर्थात कृष्ण पक्ष में रमा एकादशी से दीपावली तक पाँच दिन बड़े पवित्र है। उनमें जो भी दान किया जाता है वह सब अक्षय और संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला होता है। दीपदान करने के क्या है फायदे? एक अकाल मृत्यु से बचने के लिए करते हैं दीपदान। दो अपने मृतकों की सद्गति के लिए करते हैं दीपदान। तीन लक्ष्मी माता और भगवान विष्णु को प्रसन्न कर उनकी कृपा हेतु करते हैं दीपदान। चार यम, शनि, राहु और केतु के बुरे प्रभाव से बचने के लिए करते हैं दीपदान। पांच सभी तरह के अला बला, ग्रहकल और संकटों से बचने के लिए करते हैं दीपदान। छह जीवन से अंधकार मिटे और उजाला आए इसलिए करते हैं दीपदान। सात मोक्ष प्राप्ति के लिए करते हैं दीपदान। आठ किसी भी तरह की पूजा या मांगलिक कार्य की सफलता हेतु करते हैं दीपदान। नौ घर में धन समृद्धि बनी रहे इसलिए भी कहते हैं दीपदान। दस कार्तिक माह में भगवान विष्णु या उनके अवतारों के समक्ष दीपदान करने से समस्त यज्ञों, तीर्थों और दानों का फल प्राप्त होता है। आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब, कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।